यदि सच्चे मन से गुरु मंत्र का प्रभू के नाम का जब करें, तो चाल साल में उसको भक्ती का असर आ जाएगा और भगवच्चरणों में प्रीती हो जाएगा। नियम से करें जैसे वो दस टैम चाय पीता नियम से, तुम तीन टैम इही नियम से भजन करोगे। हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है, कि जिस बस्तू का सेवन ज्यादा करोगे, उस बस्तू का सुभाव, प्रभाव आपके उपर आएगा। इसलिए भगवान की कथा सदा सेव्या सदा सेव्या शरीमत भागवती कथा भगवान की बातें सुनो भगवान की कथा सुनो भक्त चरित्र सुनो तो आपका मन भी भावानवित रहेगा भक्तों में भगवान के चरित्रों में रहेगा अन्यत इतर मन नहीं जाएगा और आपक इतने बीमारी आती हैं, यह सब मन के द्वारा ही आती है, जिसकी लंबी आयू होगी, उसका मन अच्छा होगा, लंबी आयू का राज है, अपनी सोच अच्छी रखना, तो इस प्रकार से भगवान की कथा सुनना चाहिए, बोले भगवान की कथा सुनने से, बड़े बड़े का उधार हो जाता है, और असंभव ही संभव हो जाता है, यहां तक कि पांच प्रकार के महापापियों का भी उधार हो जाता है,